हेलो दोस्तों स्वागत है एक और नई पिल्सिक्ल टुटोरियल वीडियो में इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नेस्टेड इफ के बारे में उससे पहले अगर आपने हमारी प्रीवेस वीडियो इफ दैन एलस इफ वीडियो नहीं देखिये और इफ इस टेटमेंट से नहीं देखिये तो आप इसको ज़रूर देखे ताकि आपको ये वीडियो समझने में असानी हो सके इफ से रिलेटेड जो भी वीडियो हैं उनके जो लिंक है वो में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगे साथ शेयर कर दूँआ और आई बटन पे आप क्लिक करके उन उसके बाद हम देखेंगे इसके सिंटेक्स को और एक्स्प्लेइन करेंगे एक्जाम्पल को तो नेस्टेडिफ बिसिकली होता क्या है नेस्टेडिफ आपको क्या होता है कंडिशनल स्टेट्मेंट के अंदर आता है ठीक है और मल्टिपल बुलेन एक्सप्रेशन को कर सकते हो ठीक है तो उसी को हम क्या कर सकते हैं you can use one यहां पर मैं highlight कर देता हूं you can use one if then और if then else if statement inside यहां पर आपको ध्यान एक लिए inside another if then or if then else statement इसका मदलब क्या है अप एक if then statement अगर आप simple यूज़ कर सकते हो तो इसके अंदर आप multiplyài यूज़ कर सकते हो if then else if फिक है इसी तरहिके से अगर आप use करते हो if then else statement तो उसके अंदर भी आ यूज़ कर सकते हो if के बाद then if else if के अंदर भी if और if then else multiple if use कर सकते हो simply nested if मतलब यही होता है ठीक है अब हम इसको समगते हैं एक flow chart की help से ताकि आप easily समझ सको nested if के बाद सबसे पहले क्या होता है condition जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो condition आपके I condition में आप क्या करते हो या तो condition आपके true होगी या false होगी if के अंदर आप true के अंदर आप क्या करते हो एक और condition चेक करवाते हो with the help of if if या if then else किसी की भी help से आप second condition चेक करवाते हो उसमें भी आपका क्या होता है या तो true हो सकते है condition या false होते है आप वसके अगर फॉल्स के अंदर भी आप क्या कर सकते हो एक्शिछू को एक्षिफ एक्षिं को एक्जेक्यूट कर सकते हो तो यह हो गया जिसींपलनेस्टे को देख लिखते हैं syntax आप किस तरीके से आप यूज़ कर सकते हो अगर आप if then else if then else यूज़ कर रहे हो तो आप necessary if को किस तरीके से यूज़ करोगे if condition then आप again use कर सकते हो if condition then और जो भी आपका sequence of statement उसको execute कर सकते हो यह इसके अंदर भी अगर कोई भी if condition और यूज कर सकते हो then else अगर आप else के साथ execute कर रहे हो तो else के अंदर भी आप multiple if use कर सकते हो या directly sequence of statement execute कर सकते हो ठीक है तो यह हो गया आप पर nested if अब हम देख लेते हैं इसके example को तो example का फिर हमने simple लिया हुआ है इसके अंदर आप देख सकते हो यह हो गया हमारा anonymous block ठीक है उसके अंदर हमने क्या यूज किया एक variable यूज किया है number type का और इसके अंदर हमने value store करी है 10 ठीक है अब सबसे पहले यहाँ पर हमने conditional statement हम यहाँ पर चला रहे हैं जिसके अंदर हमने check करा कि अगर variable हमारा not null होता है then क्या होगा और अगर null होता है तो क्या होगा ठीक है अगर not null होता है तो हमने क्या use किया condition में एक और if use करा है इसे को हम क्या बोले है nestative यहनि एक इफ nestative इफ के अंदर एक और इफ ठीक है इसको हम बोले है nestative उसके अंदर हमने use किया variable की value का हमने दिया चेक किया हमने condition अगर variable equal to 10 है then हमारा जो भी sequence of statement वो execute होगा ठीक है then else के अंदर हम क्या कर सकते हैं else के अंदर भी हम क्या कर सकते हैं else के साथ भी हम nestative use कर सकते हैं ठीक है उसको हम SQL developer पर live देखेंगे कि इस तरीके से execute होगा और क्या changes कर सकते हैं प्रोग्राम के अंदर ठीक है तो आईए बढ़ते हैं और चलते हैं SQL developer की तरफ कि आप देख सकते हो हम आ चुके हैं SQL developer की तरफ और जो program मैंने slide पर समझाया था उसको हम SQL developer पर आके देख लेते हैं और जैसा कि आप यहां पर देख सकते हो variable हमने already define कर रखा है हमने condition चेक करी है और हम इसको run करके देखते हैं क्या हमारा output आता है तो जैसा कि आप यहां पर देख सकते हो output आया हमारा nested if example executed ठीक है क्यों आया क्योंकि हमने चेक किया variable is not null तो not null नही है हमारा variable हम second if पर आये if पर हमने चेक करा variable equal to 10 है yes 10 है और हमारा sequence of statement है वो execute होगा ठीक है अब हम एक और second condition ले ले लेते हैं और इसको हम नए tab में open कर लेते हैं ठीक है और same program को हम use करेंगे तो इसको हम यहां पर लियाते हैं ठीक है तो अब यहां पर क्या कर सकते हैं हम और भी variables को use कर सकते हैं ठीक है अब एक और variable define कर लेते हैं variable 2 ठीक है इसके अंदर value देते हैं 20 ठीक है अब आप यहां पर क्या कर सकते हैं if variable 10 है then हम क्या चेक कर सकते हैं एक बार और हम चेक करेंगा अगर if variable 2 टी वेल्यू अगर 20 होती है देन हमारा यह प्रिंट होगा अधर्वाइज हमारा एंड इफ हो जाएगा ठीक है नेस्टेड इफ के एक और एक्जांपल होगा इसको हम चलाते हैं ठीक है नेस्टेड इफ एक्जांपल एक्जेक्यूटेट क्योंकि सारी कंडिशन हमारे क्या सकते हैं इसका स्टार्ट और नॉट नल एक्वल टू एक्वल टू देन एक्जेक्यूट क्या हम एल्स के अंदर भी नेस्टेड इफ यूज कर सकते हैं यस हम एल्स के अंदर भी नेस्टेड इफ यूज कर सकते हैं किस तरीके से यूज कर सकते हैं अब हमने वेरिबल को वै कर दिया null second variable को ठीक है अब इसको हम करते है run तो आप यह देखोगे कि message क्या आएगा you are in else statement else statement क्यों है क्योंकि पहली condition true हो गई तो other जो nested है उसको execute नहीं करेगा ठीक है अब अगर हम else में आगे तो हम क्या कर सकते हैं हम सबसे पहले क्या कर सकते है variable के अंदर value को हम assign कर सकते हैं सबसे पहले हम क्या कर सकते हैं variable के value assign कर देते है 10 और variable 2 को भी हम एक value assign कर देते है 20 अब हम क्या कर सकते हैं unfortunately हम यूज कर सकते है इफ वी वेरिवेल इस नॉट नल ठीक है इफ वेरिवल इस नॉट नल एंड इफ और यहाँ पर आपको देना है ठीक है एंड इफ होगया हमारा और हम क्या कर सकते हैं एंड यहाँ पर कंडिशन भी चेक कर सकते हैं दो कंडिशन चेक करने के लिए हम एंड का यूज करते हैं कि अगर दोनों कंडिशन हमें चेक करने हो ठीक है वी वेरिवल इस नॉट नल इस केस में हम चेक करते हैं एंड जब हमें दो condition एक साथ चेक करने है अब हम इसको control A कर लेते हैं प्रोग्राम को और इसको custom करते जाते हैं be variable अच्छा must be declared be variable variable यहाँ पर हमने कलत यूज कर लिया है ठीक है be variable हो गया इसको में सही से यूज कर लिया then control A you are in else statement ठीक है so इसका मतलब यह है कि nested आप if कहीं भी use कर सकते हो ठीक है आप या directly else part को आप remove कर सकते हो पूरा का पूरा इस तरीके से भी आप चल सकते हो या else if के साथ कर सकते हो तो आप किसी भी if statement के साथ use कर सकते हो nested if को ठीक है based on your requirement so i hope आपको यह video पसंद आई हो अगर आपको यह video पसंद आई हो तो video को like कर दें और आप channel को subscribe कर सकते हो अगर आपको psql की video पसंद आती है तो और अगर आपको कोई भी query इस video से related है तो आप comment section में drop कर सकते हो हम आपको इसका solution जरूर provide करेंगे तब तक के लिए भाई इस हुआ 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 है